नमस्कार, स्वागत है आपका MP News के न्यूज़ रूम में और आज हमारे साथ मौजूद हैं एडिटोरियल टीम के संदीप मीणा और राहुल पटेल। तो जानते हैं आज की कुछ मुख्य खबरें। संदीप जी, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि भोपाल में आगामी दिनों में 8 फरवरी को राहुल गांधी एक बड़ी महासभा का आयोजन करने जा रहे हैं, दौरा करने जा रहे हैं राजधानी भोपाल का। तो ऐसे में आपको क्या लगता है कि ये कहीं ना कहीं मोदी सरकार पर एक प्रहार रहेगा?
जी, निश्चित तौर पर दीक्षा जी मैं बताना चाहूँगा, चूँकि madhya pradesh, राजस्थान और छत्तीसगढ़ तीन राज्य में कांग्रेस की सरकार बनने के बाद राहुल गांधी बेहद उत्साहित नजर आ रहे हैं। और मैं बताना चाहूँगा कि इन तीनों राज्य में जीत की एक बड़ी वजह रही है किसान, क्योंकि किसान कर्ज माफ़ी का राहुल गांधी ने ऐलान करके एक बड़ा मास्टर स्ट्रोक लगाया था, जिसकी बदौलत उन्होंने madhya pradesh में पंद्रह पंद्रह साल का सियासी वनवास अपना खत्म किया है। तो उसके बाद विधानसभा चुनाव खत्म हुआ, करीब एक महीने या अगर हम कहें कि 40 दिन का समय भी हो गया सरकार बने, और उसके बाद अब जो है madhya pradesh की कमलनाथ सरकार की बात हो या पूरे देश की बात हो, तो कांग्रेस पार्टी अब जो है MISSION 2019 यानी लोकसभा चुनाव को लेकर जुट गई है। और इसी कड़ी में राहुल गांधी MISSION 2019 का शंखनाद कहें या फिर madhya pradesh में कांग्रेस की धन आभार रैली कहें, यानी कि जिस जिन किसानों के सहारे madhya pradesh में कांग्रेस का सियासी वनवास खत्म हुआ है और कर्ज माफ़ी का जिस तरीके से ऐलान किया गया है, कमलनाथ ने, सीएम कमलनाथ ने कर्ज माफ़ी योजना चलाई है, तो तमाम मुद्दों को लेकर कांग्रेस कप्तान राहुल गांधी भोपाल में आ रहे हैं, जहां पर जम्बूरी मैदान में एक बड़ी किसान आभार रैली को वो संबोधित करेंगे। और इस दौरान जो है ये भी जानकारी सामने आ रही है कि madhya pradesh के तमाम किसान जो है कर्ज माफ़ी के लिए राहुल गांधी को धन्यवाद भी देंगे। तो ये तो खैर था एक धन्यवाद ज्ञापित करने का एक बहाना था, लेकिन मैं बताना चाहूँगा कि मिशन, चूंकि MISSION 2019 नज़दीक है, तो ऐसे में यहाँ पर राहुल गांधी की पूरी कोशिश होगी कि वे 2019 को लेकर लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखते एक बड़ा माहौल बनाएं और यहाँ पर औपचारिक शंखनाद करते हुए वो तमाम मुद्दों को उठाएंगे जो सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बात की जाए या फिर केंद्र सरकार की बात की जाए, उनके खिलाफ यहाँ पर एक राजनीतिक माहौल बनाने की कोशिश करेंगे। और इस दौरान राहुल गांधी का पूरा फोकस madhya pradesh की उन 29 सीटों पर होगा जिसकी बदौलत पिछली बार भाजपा ने केंद्र में सरकार बनाई थी। तो यानी कि यहाँ पर 29 सीटों को फोकस करते हुए राहुल गांधी MISSION 2019 का शंखनाद करेंगे और जम्बूरी मैदान से जो एक बड़ा लोकसभा चुनाव को लेकर माहौल बनाएंगे।
जी बिल्कुल, जिस तरह से पहले भी खबरें आई थी और अभी भी यही कयास लगाए जा रहे हैं कि राहुल गांधी का राजधानी भोपाल में ये दौरा जो है कहीं ना कहीं आगामी लोकसभा चुनाव MISSION 2019 का प्रचार प्रसार शुरू करने के लिए है।
राहुल, मैं आपसे पूछना चाहूँगी, जिस तरह से अभी अभी बड़ी खबर आई है, कमलनाथ सरकार ने जो है अब किश्तों में जो है किसानों का कर्ज माफ़ करेगी। अलग अलग कैटेगरीज बना दी गई हैं किसानों के लिए कि सबसे पहले जो कम पचास हज़ार के नीचे वाली कैटेगरी है उसका कर्ज माफ़ करेंगे। तो क्या ये ईएमआई का फॉर्मूला कमलनाथ सरकार के लिए काम कर पाएगा?
जी, निश्चित तौर पर दीक्षा, ये बात आपने बिल्कुल सही कि अब कमलनाथ सरकार ने जो है वो ईएमआई फॉर्मूला कहीं ना कहीं ढूंढ के निकाला है। वर्तमान स्थिति की बात करें तो मध्य प्रदेश की जो आर्थिक स्थिति है बहुत ही नाजुक है और वित्तीय संकटों से गुजर रही है सरकार। ऐसे में कहीं ना कहीं कमलनाथ सरकार जिस तरह से एक अर्थशास्त्री भी माने जाते हैं, वो जिस तरह की उनकी पूरी स्टडी रही है इस मामले पर, तो कहीं ना कहीं उन्होंने भी ये सोच विचार करके निर्णय लिया है कि क्योंकि वर्तमान में अगर हम भारत पार्टी की बात करें या यूँ कहें कि वर्तमान में जो कांग्रेस सरकार है उनके पास में इतना फंड नहीं है कि एक ही बार में वो साठ हज़ार करोड़ का, का जो कर्ज है उसको माफ़ कर पाए। लिहाजा एक नई स्कीम या यूँ कहें कि एक नया तरीका निकाला है ईएमआई के द्वारा किसानों कर्ज माफ़ी को, क्योंकि आगामी लोकसभा चुनाव बहुत नज़दीक है। ऐसे में कमलनाथ सरकार ये नहीं चाहती कि कांग्रेस किसी भी तरह से बैकफुट पर नजर आए, चूंकि किसान कर्ज माफ़ी की एक बड़ा वचन था जिसको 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 यूं कहें कि जनता के बीच ले आकर उन्हें सत्ता मिली है। ऐसे में आगामी 2019 कहीं ना कहीं फाइनल माना जा रहा है। ऐसे में ये भी देखा जा रहा है कि यदि इस तरह की ईएमआई से यदि कर्ज माफ़ हो जाता है तो कांग्रेस के लिए एक अच्छी खबर होगी। मैं आपको बताना चाहूँगा कि ईएमआई के दौरान ये भी किया गया है कि पचास हज़ार से जो कम वाले किसान हैं उनतीस लाख किसानों का पहली किस्त में कर्ज माफ़ किया जाएगा और ये जो किस्त है फरवरी के अंतिम सप्ताह तक होने की संभावनाएं बताई जा रही है। वहीं लोकसभा चुनाव के बाद या यूं कहें कि जैसे आचार संहिता लगेगी उसके बाद से ये कोशिश रहेगी कि दूसरी किस्त भी डाली जाए। चूँकि कमलनाथ सरकार की बहुत बड़ी एक कोशिश है कि अप्रैल मार्च के पहले वीक में, पहले सप्ताह में एक समाचार पत्रों में लिखित तौर पर उन किसानों का नाम दे जिनका कर्ज माफ़ किया है। नहीं, साफ तौर पर वो ये चाह रहे हैं कि लोकसभा चुनाव में इसको कहीं ना कहीं बूस्ट मिले पार्टी को, इसको लेकर अब रणनीति बना ली है। बिल्कुल वही बात आई है कि अभी वर्तमान में इतना फंड नहीं है जिस तरह की वित्तीय हालात से जूझ रही है सरकार, इसलिए इस तरह का जो है वो ईएमआई फॉर्मूला निकाला है कमलनाथ ने।
जी बिल्कुल, जिस तरह से वाणिज्य कर मंत्री ने भी पहले भी ये बयान दिए हैं कि सरकारी खजाना बिल्कुल खाली कर कर गई है भाजपा, तो उसी के मद्देनज़र एक बार फिर से कमलनाथ सरकार ने एक नए फॉर्मूले के सामने साथ में सामने आई है। बढ़ते हैं हमारी अगली खबर की और संदीप, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि आज की जो ताज़ा एक बड़ी खबर आ रही थी कमलनाथ सरकार से, वो थी कि अब कमलनाथ सरकार के केवल सात मंत्री ही सरकार की बात जो है रख पाएंगे या सरकार की बात कर पाएंगे, तो क्या है ये पूरा वाक्य?
जी, निश्चित तौर पर मैं बताना चाहूँगा दीक्षा जी कि जिस तरीके से मध्य प्रदेश की सियासत में लगातार जो है विवादित बयान आते जा रहे हैं और जिस तरीके से तमाम मंत्री जो कमलनाथ सरकार के जो नए मंत्री हैं वो अपने बयानों की वजह से चर्चाओं में हैं और जो लगातार ऐसे बयान दे रहे हैं जिससे कमलनाथ सरकार की मुश्किलें बढ़ रही है, तो कहीं ना कहीं उन्हीं बातों को ध्यान में रखते, चूँकि MISSION 2019 नज़दीक है, तो ऐसे में कमलनाथ जो है, मुख्यमंत्री कमलनाथ ऐसी कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहते हैं जिसकी वजह से पार्टी को खामियाजा भुगतना पड़े। लिहाजा उसी बात को ध्यान में रखते हुए सीएम कमलनाथ ने ऐसे सात मंत्रियों को अधिकृत किया है जो कि सरकार की बात को मीडिया के सामने रखेंगे। लिहाजा मैं बताना चाहूँगा कि इस पर जो पूरी हमारी एडिटोरियल टीम ने सबसे सटीक स्टडी की है वो हमारे एडिटोरियल टीम के जो सदस्य हैं राहुल पटेल जी, उन्होंने इस पर काफ़ी रिसर्च किया है, वो मुझसे बेहतर जानकारी इस पर दे पाएंगे।
राहुल जी, मैं आपसे पूछना चाहूँगी इस पर।
जी बिल्कुल, निश्चित तौर पर दीक्षा संदीप जी ने बिल्कुल सही कहा कि जिस प्रकार से कमलनाथ सरकार ने 2019 को लेकर रणनीति बना ली है, जिस प्रकार अगर विवादित बयानों की बात करें तो मंत्री सज्जन सिंह वर्मा और बाकी तमाम नेताओं ने अलग-अलग अनर्गल बयान भी दिए हैं, आपत्तिजनक बयान दिए हैं, कुछ विवादित टिप्पणियां भी की जिसके जिसको लेकर अब कमलनाथ सरकार पूरे एक्शन मोड में नजर आ रही है। और उन्होंने सुबह कल रात को ही इनफैक्ट ये एक जो है जारी किया है, उन्होंने नोटिस दिया है कि अब से सिर्फ ये सिर्फ सात मंत्री हैं जो कि सरकार की बात रखेंगे, या यूं कहें कि मीडिया से मुखातिब होने की आज़ादी सात मंत्रियों को रहेगी। सबसे पहले मैं नाम बताना चाहूँगा, इसमें नाम है विजय लक्ष्मी साधो का, मंत्री विजय लक्ष्मी साधो का नाम है, बाला बच्चन है जो गृह मंत्री है उनका नाम है, फिर जीतू पटवारी जो खेल मंत्री उच्च शिक्षा मंत्री जीतू पटवारी का नाम है, सुखदेव पांसे का नाम है इस लिस्ट में, इस फहरिस्त में। आगे बढ़ते हैं तो पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह के बेटे जयवर्धन सिंह का नाम भी है और वित्त मंत्री तनुज भनोट का भी नाम है, और खुद स्वयं जनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा जो कि इसी चीज़ के लिए एक मंत्री हैं कि जनता के जो संबंधित यूं कहें कि जो जन उपयोगी योजनाएं हैं उनको जनता तक पहुंचाने के लिए जो जनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा, ऐसे करके कुल मिलाकर सात मंत्रियों को ही कहीं ना कहीं सरकार ने अधिकृत किया है, यही सरकार की बात रखेंगे, इसके अलावा बाकी कोई बात नहीं रखेगा, इस तरह की बात की गई है। और इसमें विवाद भी खड़ा हुआ है। दीक्षा, मैं आपको बताना चाहूँगा कि विवाद ये खड़ा हुआ है कि अब ये भी आरोप लग रहे हैं अंदर खाने कांग्रेस में कि इसमें Jyotiraditya scindia के जो भी मंत्री रहे उनके गुड फेथ से, उन्हें उन पर यूं कहें कि लगाम लगाई है, उनका कोई मंत्री इन सात लोगों की फहरिस्त में नहीं है, ऐसी भी बात आ रही है। वहीं भारतीय जनता पार्टी ने भी इस पूरे मामले पर तंज कसते हुए कहा है कि ये जो बोलने की आज़ादी है, right of speech, freedom of speech, उसकी आज़ादी का कहीं ना कहीं हनन है, इस तरह के भी आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं। बहरहाल कमलनाथ सरकार ये मान रही है कि उनका सूझबूझ बुरा निर्णय है, चूंकि कई बार इस तरह के विवादित बयानों के चलते सरकार को कटघरे में खड़ा रहना पड़ा है।
जी बिल्कुल, बहुत ही गहरी और अच्छी सूचना दिया आपने। बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। संदीप जी, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि कमलनाथ सरकार जो है अपने कैबिनेट मंत्रियों की क्लास लेने वाली है, उन्हें सरकारी और प्रशासनिक कार्यों में दक्ष बनाने के लिए ट्रेनिंग देने वाले हैं कमलनाथ खुद, तो क्या है ये पूरा?
जी, मैं बताना चाहूँगा कि madhya pradesh में कांग्रेस की सरकार बन गई है, भले ही बन गई है, लेकिन सरकार बनने के कुछ ही महीने बाद विधानसभा लोकसभा चुनाव नज़दीक है। तो ऐसे में सीएम कमलनाथ जो हैं वो जहां एक तरफ अपने काम, सरकार के कामकाज में ते, तेज़ी बरतने की कोशिश कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ बात की जाए कमलनाथ कैबिनेट के तमाम मंत्री, तो वो अभी तक आ, सरकार के हनीमून मनाने में लगे हुए हैं। यानी कि एक तरह सरकार जब बन जाती है तो उसी के उस काम कामों में लगे हुए हैं, वो जगह जगह घूम रहे हैं। तो यानी कि साफ तौर पर सीएम कमलनाथ का यहाँ पर कहना है कि भैया ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ मैं ही मंत्रालय में बैठकर काम करूं, अगर आपको भी काम करना है तो आपको आपकी जगह पर बैठना होगा, आपके विभागों को देखना होगा। तो उसी को ध्यान में रखते हुए कि मैं बताना चाहूँगा कि कमलनाथ कैबिनेट में कुल 28 मंत्री हैं, जिनमें सात मंत्री ऐसे हैं जिनको जो पहले भी मंत्री रहे, हाँ पहले भी मंत्री रह चुके हैं और जिन्हें अनुभव है सरकार के कामकाजों का। लेकिन 21 मंत्री ऐसे हैं जिन्हें सरकार का कामकाज का कोई भी अनुभव नहीं है। तो लिहाजा सरकार के कामकाजों को सिखाने के लिए उनके आ, उनको प्रशासनिक जो का, कामकाज होता है उसकी जिम्मेदारी बताने के लिए और जो भी आ, सरकार के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, जो भी उनकी दक्षता होती है, उनको बढ़ाने के लिए एक ट्रेनिंग सेंटर स्थापित किया जाएगा, जहां पर तमाम मंत्रियों को ट्रेनिंग दी जाएगी किस तरीके से उन्हें सरकार का काम संभालना है, कैसे सरकार का काम करना है, क्या-क्या मंत्रियों के काम होते हैं, कौन से विभाग में क्या-क्या काम है, ये तमाम चीज़ों की जहां वहां पर जानकारी दी जाएगी। यानी कि एक तरीके से मुख्यमंत्री कमलनाथ ने खुद ये एक फार्मूला निकाला है अपने मंत्रियों को सरकार चलाने के लिए एक्सपर्ट करने का। तो तमाम वो एक्सपर्ट उन्हें ट्रेनिंग देंगे और सरकार के कामकाज सिखाएंगे, क्योंकि MISSION 2019 नज़दीक है। तो ऐसे में सीएम कमलनाथ की कोशिश है कि जल्दी से जल्दी अपने वचन पत्र में जो वादे पूरे किए हैं उनको जनता तक ले जाएं, उन वादों को पूरा करें और वचन पत्र का क्रियान्वयन करना एक बड़ी जिम्मेदारी है, क्योंकि ये यही कमलनाथ का वचन पत्र ही जो है राहुल गांधी के राजनीतिक करियर पर गहरा असर डालेगा। तो अगर यहाँ पर कमलनाथ सरकार एक मजबूती के साथ वचन पत्र का madhya pradesh में क्रियान्वयन करती है तो निश्चित तौर पर लोकसभा चुनाव में उसका फ़ायदा मिलेगा और अगर यहाँ पर कमलनाथ कैबिनेट के मंत्री मेहनत नहीं करते हैं तो उसका असर जो है लोकसभा चुनाव में देखना पड़ेगा। तो तमाम इन बातों को ध्यान में रखते हुए कमलनाथ सरकार अब जो है अपने मंत्रियों के एक ट्रेनिंग चलाएगी, जहां पर उन्हें क्लास के द्वारा उन्हें प्रशिक्षण दिया जाएगा।
जी बिल्कुल, साफ तौर पे कमलनाथ सरकार का इनडायरेक्ट इशारा है कि हम आ, सिर्फ बातों के वार से काम नहीं चलेगा, आपको काम करके दिखाना पड़ेगा, तभी जनता के आप गुड बुक्स में आ पाएंगे, गुड फेथ में आ पाएंगे और लोकसभा चुनाव में तभी आपको हेल्प हो पाएगी। तो ये थी अब तक की कुछ मुख्य खबरें। ताज़ा तरीन खबरों के लिए आप जुड़े रहिए MP News के साथ। नमस्कार।